Hello everyone, welcome to all in one mix. आज के इस वीडियो में हम सब देखेंगे क्लास टेन सोशल साइंस का फर्स्ट periodic test का Question Paper. ये प्रीवियस ईयर Question Paper है 2023 एंड 24 का। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमारा 15 मार्क्स का Question Paper है एंड वन आवर का है। ओके, सो इसमें हमें सेवन क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो इसमें जो फोर क्वेश्चन हैं वो वन मार्क्स के हैं और एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स का है और टू क्वेश्चन फोर मार्क्स के हैं। ओके, सो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है, when was act of union between England and Scotland pass. तो ये जो एक एक्ट था इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच का, वो कब पास हुआ था? तो फ्रेंड्स ये हमारा पास हुआ था 1707 में। ओके, सो 1707 में आप ऐसे याद कर सकते हो कि इस टाइम पे जो औरंगजेब था मुगल एम्पायर का, उसकी डेथ भी हुई थी। ओके, सो यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है, when did Greek struggle for independence start. तो ग्रीक में जो स्ट्रगल था इंडिपेंडेंस के लिए वो कब स्टार्ट हुआ था? तो वो स्टार्ट हुआ था 1821 में। सो, यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है वो राइट आंसर है। क्वेश्चन है, who become the king of Germany after unification. तो जब हमारे जर्मनी का एकीकरण हुआ, उसका यूनिफिकेशन हुआ, तो वहाँ पे किंग जो था वो कौन बना? तो किंग जो है वहाँ पे बना था विलियम फर्स्ट। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ये राइट आंसर है। ओके, ये हमारा राइट आंसर है। फोर्थ क्वेश्चन हमारा है, what percentage of land mass of India is covered by plateau. So हमारे इंडिया में जो प्लेटू है वो कवर किया हुआ है 27%। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हमारा जो है वो राइट आंसर है। फ्रेंड हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, राइट अबाउट रिसोर्स प्लानिंग। तो हमें रिसोर्स प्लानिंग के बारे में बताना है। तो यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन हमारा जो है वो थ्री मार्क्स का आया हुआ है, ठीक है। तो हमें इसमें थ्री पॉइंट लिखेंगे तो हमें कंप्लीट जो है मार्क्स मिलेंगे। सो, सबसे पहले आप डिफाइन कर दो कि रिसोर्स प्लानिंग होता क्या है, फिर उसके बारे में दो पॉइंट मेंशन कर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए हमारा जैसे कि है, resource planning is a complex process which identify present and future resources and their need. तो यहाँ पर रिसोर्स प्लानिंग में क्या होता है, इसमें हम सब ये कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, इसमें हम सब प्लान करते हैं कि हमारे ये प्रेजेंट में और फ्यूचर में कौन से रिसोर्सेज कैसे काम आएंगे, हमें उन्हें कैसे कंजर्व कर रहे हैं, ठीक है। सेकेंड है हमारा, it involve surveying, mapping and qualitative and quantitative estimation of resources. तो इसमें हम सब जितने भी रिसोर्सेज होते हैं उनकी मैपिंग करते हैं, उनको देखते हैं कि कितने अमाउंट में प्रेजेंट है और कितना हाईली उसका यूज़ किया जा रहा है, हम उसे एक फ्यूचर के लिए कैसे कंजर्व कर सकते हैं। तो मैपिंग के थ्रू देखते हैं कि कहाँ पर कितने रिसोर्सेज प्रेजेंट हैं, ठीक है। It is a judicious use of resources. तो इसमें हम सब रिसोर्सेज का यूज़ करते हैं।
फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा describe the soil found in India. तो हमारे सॉइल कौन कौन से पाए जाते हैं इंडिया में, हमें वो डिस्क्राइब करना है। तो वो फोर मार्क्स का क्वेश्चन है, तो इसमें देखिए आइए देखते हैं। तो क्लासिफिकेशन जो है सॉइल का हमारे इंडिया में वो एलुवियल सॉइल है, ब्लैक सॉइल है, रेड सॉइल है और लेटराइट सॉइल है। तो फोर मार्क्स का है, आप जनरली इसमें फोर सॉइल जो है वो मेंशन कर सकती हो और फिर फोर सॉइल के बारे में थोड़ा थोड़ा सा आप उन्हें बता दीजिए उनमें क्या है। तो यहाँ पे आई थिंक आपको दिख नहीं रहा होगा, वेट अ मिनट मैं ये टर्न कर दूँ। यहाँ पर थोड़ा सा आप वीडियो ऐसे टर्न कर लीजिएगा। यहाँ पर जो क्लासिफिकेशन है सॉइल का हमारे इंडिया में फोर है। तो यहाँ पर एलुवियल सॉइल है, ब्लैक सॉइल है और हमारे ये रेड सॉइल है और ये लेटराइट सॉइल है। तो एलुवियल सॉइल जो होता है इसमें जो हमारी रिवर्स हैं उनके थ्रू ये आते हैं और डिपोजिट हो जाते हैं जगह जगह पर, जहाँ पे नदियाँ बहकर आती हैं ना, तो वो अपने साथ कुछ मिट्टी लेके आती है, वो हमारी एलुवियल सॉइल होती है। ब्लैक सॉइल जो होती है ये काफ़ी फाइन होती है, एक्सट्रीमली फाइन होती है, क्ले मटेरियल्स, ठीक है। ये हमारे कॉटन के लिए काफ़ी अच्छी होती है। इसमें आप स्टेट भी मेंशन कर सकते हो कौन कौन से स्टेट में ब्लैक सॉइल पाई जाती है। रेड सॉइल क्या होता है, इसका कलर रेड होता है, क्यों? क्योंकि इसमें फेरिक ऑक्साइड जो है वो प्रेजेंट होता है और जो मेनली ये ईस्टर्न और सदर्न पार्ट में ये पाई जाती हैं। आप स्टेट भी मेंशन कर सकते हो इसमें। लेटराइट सॉइल क्या होता है, इसमें जो ना, इसमें soil is very useful for growing, तो इस पर आप लिख सकते हो कि लेटराइट सॉइल में ये सॉइल जो होती है ना, आपका जो सॉइल होती है वो रबर, वीट, इन सभी के प्रोडक्शन के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। इसमें काफ़ी अच्छे प्रोडक्शन होते हैं इन क्रॉप की। सो फ्रेंड, इसमें हम सब क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा है, what is romanticism, what was its role in the promotion of nationalism in Europe. यहाँ पे हमें मेंशन करना है कि रोमांटिसिज्म क्या है और उसमें आ, क्या हुआ कि इसने आ, क्या रोल प्ले किया जब यूरोप में नेशनलिज्म चल रहा था। तो यहाँ पर देखो रोमांटिसिज्म क्या होता है, तो ये रेफर करता है एक कल्चरल मूवमेंट को। लाइक अपने यहाँ भी बहुत सारे मूवमेंट हुए थे, चंपारण मूवमेंट और जो भी हुए थे, तो वैसे ही ये मूवमेंट चला था कहाँ पर, यूरोप में। तो ये एक कल्चरल मूवमेंट था जिसमें जो लोग थे वो मेन फोकस किस पे कर रहे थे, इमोशंस पे कर रहे थे, मिस्ट्रिकल फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म, ठीक है। यहाँ पर देखो राष्ट्रवाद के लिए जो है इमोशंस वगैरह डेवलप कर रहे थे लोगों के अंदर कि लोग अपने देश से काफ़ी प्रेम करें, यहाँ पर उनके अंदर इमोशन डेवलप कर रहे थे। तो यहाँ पर ये हमारी जो रोमांटिसिज्म है उसका मतलब है। तो इसने जो रोल प्ले किया तो रोल था इसका मेन क्या, to build nationalist feeling among the European during the nineteen century, means European late nineteen century में जो यूरोपियन थे उनके अंदर राष्ट्रवाद की जो फीलिंग थी उनको डेवलप करना। Aim was to focus on building collective form of cultural heritage for people to share together with each other. तो वहाँ पे इसका मेन फोकस क्या था ना कि वहाँ पर ये बिल्डिंग वगैरह जो बनाई जाए जिससे लोग अटैच हो सके वहाँ की कल्चर हेरिटेज से। It included tradition, language and culture. तो इसमें हमारा ट्रेडिशन भी इंक्लूड था, मीन जैसे कि पहनाना, लाइक पहनाव ओढ़ाव कपड़े का होता नहीं है कि हमारे इंडिया में हम हिंदू किस नाम के लिए जाने जाते हैं, है तो हम इंडिया में कौन से ट्रेडिशन के लिए जाने जाते हैं, हमारी लैंग्वेज क्या है, हमारे कल्चर क्या है, हम कौन से गॉड की वर्शिप करते हैं, जगह जगह टेंपल है। तो ये सभी चीज़ें जो है ना एक कल्चरल हेरिटेज है हम हिंदू के लिए। सेम वैसे यूरोपीय प्रोसेस चल रहा था। तो ये हमारा फोर मार्क्स का था। तो आपको यहाँ पर देखिए ये इस पर डिफिनीशन लिखनी है आपको, उसके बाद आपको रोल मेंशन करना है। तो यहाँ तक कि हमारा फर्स्ट रोल हो जाएगा, ओके फर्स्ट पॉइंट, यहाँ से हमारा सेकंड पॉइंट और ये हमारा थर्ड पॉइंट, थ्री पॉइंट ये और फिर एक हमारा डिफिनीशन, तो फोर मार्क्स का ये हो गया। सो फ्रेंड वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में बताओगे और इसका पीडीएफ चाहिए ज्वाइन करिए मेरे टेलीग्राम ग्रुप को, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye, Radhe Radhe.